प्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल बिंदास आइडियाज में और मैं लेकर आई हूँ आज आपके लिए मतर आलो की ग्रैवी वाली सबजी जिसे बनाना बहुत ही आसान है और कुछ जादा मेटेरियल इसमें यूज नहीं की है मैंने आप देख सकते हो कित है आलो मतर की सबजी बनाने के लिए मैंने यहां पर कुछ समान प्रिपेर्ड किया है जिसमें आपको आलो मतर की सबजी बनाने के लिए थोड़ा सा में चाहिए मस्टर्ड ओयल थोड़ी सी आलू कटी हुई इसको मैंने कट करके वाश करके रख लिया है एक टोमैटो पीसिस में काट कर रख सकते हैं एक टू ओनियन थोड़ा से सॉल्ट ग्रीन चिली गार्लीक जिंजर और यह तेज पते बेलिप्स जिसको हम बेलिप्स भी बोलते हैं यह मतर मैंने ग्रीन पी क्योंकि आज कल ग्रीन पी का सीजन है तो हम ग्रीन पी यूज करेंगे एक और यह लाल चिली पाउडर तर्मरिक पाउडर और हिंग और हम इसको थोड़े से ट्रेडिशनल स्टाइल में बनाएंगे इसलिए मैंने यहां पे खलका इस्तमाल किया इसमें हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट बनाएंगे और फ्रेंट्स हम चलते हैं कैसे हमें बनाने हैं कम तिल मे अलू मतर की सबजी इसके लिए आप हम गयास का फ्लेम, ओन करेंगे घान को गरम होनेसे देंगे हमने एक कुकर लिया है कुकर को थोड़ा गर्म करेंगे और हम देख सकते हमारा कुकर थोड़ा ग्रम हो गया है इसमें थोड़ा सा ओल डालें कि कि हमें कम अलमे बनाना इसलिए हमने टू स्पून या दूस्पून से थोड़ा कमी ग्री यूज़ किया है कि अब इसमें तेवल हमारा थोड़ा सा कॉत decisive है इसमें डालेंगे ग्रीज पर लिंग ड्रात कॉर no ग्रीन चिली और हमारी ग्रीन चिली थोड़ी सी रोस्ट हो जाएगी तब हम उसमें एड़ करेंगे अनियन अब इसको हम हलका गोल्डन ब्राउन होने देंगे और हमने आप जैसा कि आप देख सकते हैं हमने मस्टर्ड ओल का यूज किया है आप ओल कोई भी यूज कर सकते हैं आप रिफाइंड ओल घी आपको जो जो ओल अच्छी लगते आप वह ओल लाइड कर सकते मुझे मस्टर्ड ओल पसंदे इसलिए मैंने मस्टर्ड ओल यूज किया है जैसे आप सब देख सकते हैं अनियन का कलर आना सुरू हो गया हमारा ओनियन थोड़ा सा गोल्डन ब्राउ इस थोड़ा सा गुल्डन गोल्डन कагलर का जायगा लूर्णियन हो चुक है अब इसमें हम देखे हमारा ओनियन हो चुक आप इसमें डी टेजन कारिगे अए कि इसको आपने हम फिले ही चुड़ा के और वश करके रख लिया है अब इसमें पोटाइटोड करेंगे इसको भ कि आपो हमारी या जब तक हमारी पोटैटो और मटर थोड़े से रोज होते हैं तब तक मैं फेल में थोड़े। पानि करेंगे यह पैस्ट करेंगे अल्मों हो चुकी है रोजा में इसमें मसाले एड करेंगे यह हो चुका है इस में ममसाले करेंगे तर्मरिक पाउदर थोड़ा सब नियुका चिली पाउडर चिली पॉडर हम सवर्म तो यह ओनें फॉड दा कर ते CT 2-5 उप पाउदर चिली पाउडर से अब भी मैंने हींग पहले नहीं डाली क्योंकि मुझे मसालों के साथ हींग का टेस्ट अच्छा अच्छा खिल कहाता है अब हम इसमें एड करेंगे इसको थोड़ा सॉटे करेंगे अब हम थोड़ा सा वाटर एड करेंगे कि हमारे मसाले अच्छे से पख जाएं और इसको हम सोटे करते रहेंगे और इसमें एक most important चीज जो हमारी सबजी की टेस्ट को बढ़ाएगी वो है salt और हम इसमें salt as per our taste salt एड करेंगे और इसमें में tomato एड करूंगी इसको भी सॉटे कर देंगे थोड़ा अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट एड़ करूंगी और आप देख सकते कि यह कितना प्यारा कलर खिल के आया है जिंजर गरलिक का पेस्ट आड हो रहा है जो हमने खल में कूट कर बनाया जिंजर गरलिक का पेस्ट इससे ये हम मार्केट से रेदी मैट भी यूज कर सकते हैं लेकिन मार्केट वाला जिंजर गरलिक मुझे पसंद नहीं ये थोड़ा खल का कूटा हुआ जिंजर गार्लिक का पेस्ट का तेस्ट बहुत अच्छा खिलके आता है सबजी में और आप यह देख सकते हैं कि हमारी सब्जी फ्राई होना शुरूँ गे इसको हम थोड़ी दिर फ्राई करेंगे इसको ढख देंगे और फ्राई करते रहेंगे बीच बीच में कुकर का ढड़कन हटा कर अशन ses सौटे करते रहेंगे कि हमारी सब्जी नीचे से। ओ enfor Elena आ ले एैben कि अब आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जी फ्राइण हो चुकी है अच्छे से बगल से और ना को आप देख सकते हैं कि इतना प्यारा आइंक है अब इसमें थे छोड़ा सा वाटर अआड करेंगे ग्रेवी के लिए वन गलास वाटर अड़ा क्रेंगे और इसको अच्छे से mix करेंगे तकी water में मसाले mix हो जाएं देखें हमने पानी add कर दिया है अब हम इसमें वेशल लगाएंगे तुकर का ढटन बन कर देंगे और तीन भेसल तक का हम wait करेंगे तीन वेशल लग जाएगी उसका हम देखेंगे कि हमारी सब्जी कैसी बनी है तो wait करते हैं थ्री वेशल कर देखिए हमारी वेशल लगने से शुरू हो गई कूकर में इसी तरह हम थ्री वेशल का इंतिजार करेंगे अब हमारी सब्जी यह बन रेडी हो गई है अल्रेडी इसमें थ्री वेशल लग चुके हैं अब मैंने गैस का फ्लेम भी आफ कर दिया है अब वेशल निकलने तक हम बेट करेंगे अब यह हमारी सब्जी थंडी हो चुकी है देखिए गैस का वेशल भी निकल चुका है कूकर का और यह हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए इसको गरमा गरम आप चापाती रोटी यह चावल के साथ परोज सकते हैं अब मैं आपको इस वो सर्विंग बॉल में निकाल कर दिखाती हूं और आप यह देख सकते हैं कि सब्जी काफी ही यमी बनी है अब मैं इसको आपको टेस्ट करके भी बताती हूं कि यह कैसी बनी है हमारी सब्जी वर इत सो यम्मी मैं तो इसे और भी खाना पसंद करूंगी और मैं इसे गर्मा गरम रोटी के सथ खाना पसंद करूंगी आप भी इसे एक बार जरूर ट्राइ करें कम ओयल में और बिल्कुल कम समय में आलू और मतर की सबजी थाइंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो बाई बाई